अस्सलाम वालेकुम। कैसे हो बच्चों आप सब? दुआ है कि आप जहाँ भी हो ठीक हो और अल्लाह के फ़ज़ल करम से आपकी स्टडी बहुत अच्छी चल रही हो। शुक्र है अल्लाह का, करम है अल्लाह का कि मैं भी ठीक हूँ। हम आजकल passive voice और active voice पे आ, काम कर रहे हैं। आजकल हम active voice क्या है और passive voice क्या है और जिन जिन टेंसेस के active voice passive voice में बदलते हैं उन पे आजकल हम वर्क कर रहे हैं। हमने प्रेजेंट के जो तीन टेंस हैं उनके passive voice बना लिए हैं। आज हम पास्ट का जो टेंस है ना, पहले हम जो आसान आसान है ना टेंसेस उनके passive voice बनाएंगे, फिर जो उसके बाद हमारे पास जो मुश्किल टेंसेस हैं जैसे परफेक्ट कंटिन्यूज़ के टेंसेस थोड़े से बच्चों को मुश्किल लगते हैं, उन पे फिर हम passive voice देखेंगे बनते हैं या नहीं बनते, अगर बनते हैं तो वो कैसे बनते हैं। तो आज हमारे पास टेंस है past indefinite tense. आपको पता है कि past indefinite tense वो ज़माना है जिसमें फ़िक्रात जो हैं वो पास्ट के हैं, उनमें वर्ब की सेकंड फॉर्म लगती है। प्रेजेंट का हमने पढ़ा था कि ता है, ती है, ते है वगैरह आता है। तो past indefinite tense में ता था, ते थे, ती थी वगैरह और कर लिया, हुआ, किया, गया, दिया वगैरह आता है। जैसे अली ख़त लिखता था या अली ने ख़त लिखा, ये है active voice. Ali wrote a letter, Ali ने ख़त लिखा या अली ख़त लिखता था, Ali wrote a letter. अब ये हमारे पास active voice है। अब हम इसको passive voice में बदलेंगे तो ज़ाहिर बात है कि past indefinite में जो हेल्पिंग वर्ब है वो सेकंड फॉर्म ऑफ वर्ब लगेगी, लेकिन जब ये active voice passive voice में बदलेगा तो वाज या वर का इस्तेमाल होगा। ख़त अली से लिखा जाता था, letter was written by Ali. यहाँ पे जब active voice passive voice में बदलेगा ना तो वो जो सेकंड फॉर्म है वो थर्ड फॉर्म में बदल जाएगी, वर्ब की जो सेकंड फॉर्म है वो थर्ड फॉर्म में बदल जाएगी और फिर उसके बाद जो है वो हेल्पिंग वर्ब वाज और वर लगेंगे। जैसे ख़त अली से लिखा जाता था, letter was written by Ali. अगली एग्जाम्पल देख लेते हैं। I met him yesterday, मैं कल उससे मिला था या मैं कल उससे मिला। He was he was met by me yesterday. I met him yesterday active voice, he was met by me yesterday ये है passive voice. अगला फ़िक्रा देख लें। He bought two cups, उसने दो कप ख़रीदे या उसने दो कप ख़रीदे थे। He bought two cups, two cups were bought by him. अब देखें अगर जो सब्जेक्ट है active voice में वो सिंगल होगा तो ज़ाहिर बात है वो आगे चल के उसके जो passive voice है उसमें सब्जेक्ट अगर प्लूरल।
He bought two cups two cups were bought by him. अब बाय की सेकंड फॉर्म भी बॉट है और थर्ड फॉर्म भी वर्ब की जो है बाय ख़रीदना बॉट है। तो यहाँ पे कप ज़्यादा है तो वाज नहीं लगेगा, वर लग जाएगा, यानी two cups were bought two cups were bought by him. आगे देखते हैं, गर्ल्स कुक्ड फूड, लड़कियों ने खाना पकाया। गर्ल्स कुक्ड फूड या लड़कियाँ खाना पकाती थीं। आगे है, खाना लड़कियों से पकाया जाता था या खाना लड़कियों से पकाया गया। Food was cooked by girls, food was cooked by girls. ये अगली एग्जांपल देख लेते हैं। Ali ate an apple, Ali ate an apple. Ali ने एक सेब खाया था या अली एक सेब खाता था। An apple was eaten by Ali, an apple was eaten by Ali. Amna washed dishes, Amna ने बर्तन धोए थे या आमना बर्तन धोती थी। आमना वाश्ड डिशेस, यहाँ पे वाश फर्स्ट फॉर्म है और वाश्ड सेकंड फॉर्म है और थर्ड फॉर्म भी वाश्ड भी है, वाश्ड ही है। जैसे ये अगर एक्टिव, ये active voice है, अब ये passive voice में बदलेगा तो ये इस तरह होगा, बर्तन आमना से धोए गए या बर्तन आमना से धोए जाते थे। Dishes were washed by Amna, dishes were washed by Amna. अब passive voice में आपने ये देखना है कि वो जो सब्जेक्ट है या नाउन है या वो जो चीज़ है वो प्लूरल है तो फिर वर लगेगा, अगर वो सिंगुलर है या सिंगल है तो फिर वाज लगेगा। इस लेक्चर को दो तीन दफ़ा देखें, उम्मीद है कि जिस तरीके से मैं आसान करके इसे समझा रही हूँ आप लोगों को समझ आ जाएगी। अगर कहीं से आपको ये समझ ना आए तो आप मुझसे कमेंट में क्वेश्चन कर सकते हो। पहले हम सिंपल तरीके से passive voice सीखेंगे, फिर उसके बाद passive voice में नेगेटिव सेंटेंसेस हैं और passive voice में इंटेरोगेटिव, यानी किसने ये काम किया, तो क्या, क्यों, क्यों, कैसे वगैरह जो क्वेश्चन है passive voice वो भी हम सीखेंगे। लेकिन पहले आप लोगों को सिंपल passive voice का समझ में आना ज़रूरी है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये लेक्चर देखने के बाद आपको सिंपल passive voice बनाने में आसानी होगी। पहले हम पास्ट के सीख लें, पास्ट के सारे passive voice सीख लें, फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम नेगेटिव passive voice और इंटेरोगेटिव भी सीखेंगे। Thank you for watching. जहाँ भी आप रहें अपना ख्याल रखें और वीडियो वॉच करने का बहुत शुक्रिया।